हैलो फ्रेंड्स, नमस्कार। Khushi Star Foods में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए फिर से लाई हूँ बहुत ही useful kitchen tips जो आपके kitchen के काम को और भी आसान कर देंगी। ये tips मेरे तो काफ़ी काम आते हैं और मैं उम्मीद करती हूँ ये tips आपके भी काम आएंगे। आज की tips आपको useful लगती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। तो आइए आज की पहली टिप देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स, जब हम ज़्यादा दिन के लिए आलू स्टोर करके रखते हैं तो आपने देखा होगा कि आलू में ना कुछ इस तरह से अंकुर निकलने लगता है और बरसात के दिनों में आलू में ना जल्दी अंकुर निकल आते हैं। ऐसे आलू खाना हमारी हेल्थ के लिए अच्छे नहीं हैं। तो जब भी आप आलू स्टोर करें उससे पहले आप एक काम करें, आपको लेनी है अदरक। अदरक तो हम अपने घर में रखते ही हैं और अदरक को ना फ्रिज में रखने की बजाय हम आलू के साथ रख देंगे। बरसात के दिनों में वैसे भी अदरक को हम बाहर रख देते हैं तो अदरक सात आठ दिन तक ख़राब नहीं होता। तो आलू के साथ मैंने अदरक रख दिया है। देखिए, तो इस तरह से आप आलू के साथ अदरक रखेंगे तो आलू काफ़ी दिन तक ख़राब नहीं होंगे और इनमें अंकुर नहीं निकलेंगे। देखिए, शहद तो हम अपने घर में रखते ही हैं और शहद हमारे काफ़ी काम भी आता है, सर्दी खांसी जुकाम, इसलिए शहद हम अपने घर में हमेशा रखते हैं। शहद कुछ इस तरह के डब्बे में आता है और ज़रूरत के टाइम हम जब शहद बोतल से निकालते हैं तो आसानी से निकलता नहीं है और चम्मच भी हमारी काफ़ी ख़राब हो जाती है। देखिए, इस चम्मच से मैंने शहद निकाला है, चम्मच के ऊपर कितना चिपक गया और कटोरी में थोड़ा सा आया है, यानी इतना शहद हमारा वेस्ट जाता है। उंगली से भी हटाते हैं तो आसानी से उतरता नहीं है। तो शहद निकालने से पहले आप एक काम करें, जिस भी चम्मच से आप शहद निकाल रहे हैं ना, उस चम्मच पर थोड़ा सा ऑयल या घी दोनों साइड से अच्छे से लगा दें। फिर इसके बाद आप शहद निकालेंगे बोतल से तो आसानी से शहद निकलेगा और चम्मच भी आपकी ख़राब नहीं होगी, चम्मच के ऊपर बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा। देखिए, इस चम्मच के ऊपर मैंने घी लगाकर शहद निकाला है, बिल्कुल भी नहीं चिपक रहा, आप देख पा रहे हैं खुद। दूसरी चम्मच भी मैं आपको दिखाती हूँ, इससे मैंने पहले शहद निकाला था, इस पर घी नहीं लगाया था। तो देखिए, ये चम्मच पे कितना शहद लगा हुआ है। तो फ्रेंड्स, ये टिप आपके लिए बहुत ही useful है, आप भी इसे ज़रूर आजमाएं। ये वाली टिप आपके काफ़ी काम आने वाली है फ्रेंड्स, और जो बिगनर्स हैं उनके लिए तो बहुत ही useful है। देखिए, जब हम आटा गूंथते हैं जिस भी बर्तन में, थाली या परात में, तो वह काफ़ी ख़राब हो जाती है, यानी उसमें आटा चिपक जाता है। और जो बिगनर्स हैं उनको तो आटा गूंथने में काफ़ी प्रॉब्लम होती है। तो आटा गूंथने से पहले ना आप एक काम करें, जिस भी बर्तन में आप आटा गूँथ रहे हैं तो उसमें पहले दो तीन पिंच के लगभग नमक डालेंगे और नमक के ऊपर दो तीन ड्रॉप पानी डालेंगे। पानी ज़्यादा मत डालना, दो तीन ड्रॉप पानी डालना बस। नमक पानी का ये घोल पूरी थाली में अच्छे से लगा देंगे। तो आप देख सकते हैं नमक पानी का घोल मैंने पूरी थाली में लगा दिया है और अभी इसी थाली में मैं आपको आटा गूँथ कर दिखा रही हूँ। बड़ी आसानी से आटा गूँथ जाता है और आटा थाली में बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा। तो फ्रेंड्स, इस टिप के थ्रू आप अपने काम को और भी आसान कर सकते हैं। तो ये देखिए, मैंने आटा गूँथ लिया है, थाली में बिल्कुल भी नहीं चिपका।
आटा गूँथने के बाद ना आप इसके ऊपर एक दो चम्मच घी लगा दें, इससे आटा सॉफ्ट हो जाएगा और आपकी रोटी ना सॉफ्ट बनेगी। तो फ्रेंड्स ये टिप आपको useful लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें, क्योंकि आपका एक लाइक और कमेंट मुझे काफ़ी मोटिवेट करता है, जिससे कि ऐसे useful वीडियो मैं आपके लिए लाती रहूँ। ये वाली टिप मेरी आलू के पराठों को लेकर है। देखिए फ्रेंड्स, कई लोगों की शिकायत होती है कि जब वो आलू के पराठे बनाते हैं तो पराठे बेलते समय फट जाते हैं, पूरी स्टफिंग बाहर आ जाती है या फिर ज़्यादा स्टफिंग नहीं भर पाते। तो आलू के पराठे बनाते समय आप कुछ बातों का ज़रूर ध्यान रखें, जैसे कि आप आलू उबाल रहे हैं तो आलू को ज़्यादा ओवर कुक ना करें और आलू को उबालने के बाद आप अच्छे से ठंडा करें, फ्रिज में रखकर ठंडा कर लें या फिर बाहर रखकर ठंडा कर लें। जब आलू अच्छे से ठंडे हो जाएँ फिर आप इनका छिलका उतार कर सारे मिर्च मसाले मिक्स करें। लेकिन गर्म आलू में कभी भी मिर्च मसाले मिक्स ना करें, क्योंकि गर्म आलू में हम नमक वगैरह मिक्स कर देते हैं ना तो आलू ज़्यादा मॉइस्चर छोड़ता है और जब हम ये स्टफिंग भर के पराठे बेलेंगे ना तो पराठे हमारे ज़रूर फटेंगे। आलू के पराठों को स्वादिष्ट बनाने के लिए आप इसमें थोड़ी सी कस्तूरी मेथी ज़रूर मिक्स कर लें। कस्तूरी मेथी डालने से ना आलू के पराठे और भी स्वादिष्ट बनेंगे। और आप इसमें थोड़ी सी अजवाइन और डाल लें, अजवाइन डाइजेशन के लिए काफ़ी अच्छी होती है। तो ये देखिए मैंने स्टफिंग बना ली है। फिर भी आपको लगे कि आलू में मॉइस्चर ज़्यादा रह गया है तो आप इसमें ना एक दो चम्मच ब्रेड क्रम्स मिक्स कर लें। और यदि आपके पास ब्रेड क्रम्स नहीं है तो आप पोहे को पीसकर उसका पाउडर बना लें। तो दो तीन चम्मच आप पोहे का पाउडर मिक्स कर दें और पाँच सात मिनट के लिए स्टफिंग को रख देंगे। इससे जो भी आलू में मॉइस्चर है सारा ख़त्म हो जाएगा और जब हम ये स्टफिंग भरकर पराठे बनाएंगे ना तो पराठे हमारे बिल्कुल भी नहीं फटेंगे। पराठे के लिए आप आटा गूँथ रहे हैं तो आटा एकदम सॉफ्ट गूँथें, ज़्यादा सख्त आटा ना गूँथें, क्योंकि सख्त आटा गूँथ लेते हैं ना उससे फिर हम पराठे बेलेंगे तो पराठे अच्छे से नहीं बिलते और पूरी स्टफिंग बाहर आ जाती है। तो इस बात का भी आप ज़रूर ध्यान रखें कि आटा एकदम सॉफ्ट गूँथना है। और ये पराठा मैं आपको बेल कर दिखा रही हूँ। तो मैंने इसमें स्टफिंग भर ली है अच्छे से और स्टफिंग भरने के बाद ना हाथ से प्रेस करते हुए थोड़ा सा हम पराठे को लंबा कर लेंगे, इससे कि पूरी आलू की स्टफिंग पूरे पराठे में अच्छे से आएगी। और अब हम पराठे को बेल लेंगे हल्के हाथ से। आलू का पराठा कभी भी आप ज़्यादा मोटा ना रखें, क्योंकि ज़्यादा मोटा पराठा रखते हैं तो अच्छे से सिकता नहीं है और खाने में भी टेस्टी नहीं लगता। तो पराठा देखिए मैंने कितने अच्छे से बेल लिया है और स्टफिंग बिल्कुल भी बाहर नहीं आई और कितना पतला मैंने पराठा बेला है। देखिए सेकते समय भी हमारा पराठा बिल्कुल भी नहीं फटेगा। और अभी मैं आपको सेक कर दिखा रही हूँ। पराठे के ऊपर ना घी लगाकर लो टू मीडियम फ्लेम पर अच्छे से क्रिस्पी होने तक सेक लेंगे। और ये देखिए पराठा मैंने कितना पतला बेला है, अच्छी स्टफिंग भी भरी है, फिर भी स्टफिंग बाहर नहीं आई। तो फ्रेंड्स ये टिप आपके लिए बहुत ही useful है, आप भी इसे ज़रूर आजमा कर देखें। और यदि आपको tips पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें।
देखिए फ्रेंड्स, जब कभी हमारे पास रात की ज़्यादा रोटी बच जाती है तो सुबह रात की बची हुई रोटी कोई खाना पसंद नहीं करता, सब मुंह बनाने लगते हैं। एक दो रोटी बच जाती है तो कोई बात नहीं, लेकिन जब ज़्यादा रोटी बच जाती है फिर समझ नहीं आता कि इन रोटियों का क्या करें। तो आप रात की बची हुई रोटियों से ना एक मज़ेदार सा नाश्ता बनाकर तैयार कर सकते हैं जिसे सब कोई खाना पसंद करेगा। मेरे पास रात की ये दो रोटी बच गई थी तो इन्हीं से मैं ये नाश्ता बनाने वाली हूँ। सबसे पहले तो ना रोटी को घी या ऑयल लगाकर अच्छे से क्रिस्पी होने तक सेक लेना है। तो एक रोटी मैंने सेक ली है, दूसरी रोटी भी मैं आपको सेक कर दिखाती हूँ। देखिए कितने अच्छे से क्रिस्पी हो गई है। इनको अच्छे से ठंडा करेंगे, फिर छोटे टुकड़ों में तोड़ लें या सीजर से काट लें। रोटी को मैंने छोटे टुकड़ों में काट लिया है और ये बाउल में एक गिलास मैंने छाछ ली है। इसमें तीन चार चम्मच दही मिक्स करेंगे और अब हम इसमें मसाले डालेंगे। काली मिर्च का पाउडर, सादा नमक, काला नमक, भुने जीरे का पाउडर, चाट मसाला, पुदीने का पाउडर। पुदीने को मैंने सुखा कर रखा हुआ है तो ये पुदीने के पत्ते डाल दिए हैं। ये मिर्च मसाले आप अपने टेस्ट का अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर लें। एक चम्मच शक्कर डालेंगे, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर, और बच्चों के लिए आप बना रहे हैं तो लाल मिर्च को स्किप भी कर सकते हैं। अब ये कटी हुई रोटी डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब हम इसके लिए ना एक तड़का तैयार करेंगे। तो तड़के पैन में मैंने थोड़ा सा ऑयल गरम किया है, इसमें जीरा और राई डालेंगे, चटकने दें। दो हरी मिर्च डाल लें बारीक कटी हुई, छः सात कड़ी पत्ते डाल लें, कुछ सेकंड के लिए इनको भून लें। और ये देखिए तड़का तैयार है। अब ये तड़का हम इसमें लगाएंगे, मिक्स कर लेना है और ठंडा ठंडा इसको सर्व करें। बची हुई रोटियों का मज़ेदार सा नाश्ता खाने के लिए तैयार है। तो फ्रेंड्स, अगर आपके पास भी रात की रोटी बच जाती है तो इनसे आप ये मज़ेदार सा नाश्ता बनाकर खा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज की थी मेरी ये tips, मैं उम्मीद करती हूँ ये आपके भी काम आएगी। आज की tips आपको useful लगती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल नोटिफिकेशन को भी प्रेस कर लें ताकि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहें। मिलती हूँ एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए take care, good bye and thanks for watching.